Hello everyone, I welcome you all. तो आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से, और आज हम आपके सामने लेकर आए हैं एक नई सीरीज़, और आपकी परमिशन के साथ आपसे पूछा गया था, फिर आपने जो आंसर दिए उनके रिस्पॉन्स में ये हम सीरीज़ स्टार्ट करने वाले हैं। और ये उसके पहले मैं बता दूं कि ये सीरीज़ है किसके बारे में। तो ये सीरीज़ जो हम स्टार्ट कर रहे हैं ये नॉवेल को लेकर के है। तो इसमें हम क्या सीखेंगे कि नॉवेल कैसे पढ़ा जाता है, उपन्यास से कैसे पढ़ा जाता है, है ना, इन सब चीज़ों को हम सीखने वाले हैं। तो ये हम करेंगे क्या इसमें कि ज़्यादा बड़ी वीडियो नहीं रहेगी, हम ट्राई करेंगे कि डेली टेन मिनट्स की, दस से बारह मिनट की वीडियो रहे, और इसमें हम रोज़ थोड़ा-थोड़ा करके कब चीज़ों को डिस्कस करेंगे, है ना। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो उसके पहले मैं बता दूं, आज का जो ये जो वीडियो है ये इंट्रोडक्टरी वीडियो है। इसमें हम परिचय देखेंगे, इंट्रोडक्शन के बारे में देखेंगे कि हम क्या-क्या सीखने वाले हैं, क्या-क्या चीज़ें रहेंगी, इन सब चीज़ों को आज देखने वाले हैं, है ना। तो चलिए शुरू करें। तो उसके किसी भी चीज़ को शुरू करने से पहले हमें जान लेना चाहिए कि आखिर हमको ज़रूरत क्या है उस चीज़ को सीखने की। तो जब तक हमको अपना हमारा पर्पज़ नहीं पता होगा, उद्देश्य नहीं पता होगा, तो चीज़ें हम उस तरह से नहीं कर पाएंगे। तो why should we read novels, हमको नॉवेल्स क्यों पढ़ने चाहिए, उपन्यास क्यों पढ़ने चाहिए, है ना, ये क्यों ज़रूरी है, है ना। तो इसके कई सारे रीजंस हैं। तो पहले तो रीडिंग बहुत ही ज़रूरी है, और एक रिसर्च के हिसाब से देखें, जो पढ़े रीडिंग करता है, थोड़ा बहुत पढ़ता है, तो उसका जो माइंड होता है वो बाकी की अपेक्षा तेज़ होता है। हमारे जो रीडिंग होती है वो हमारे माइंड को शार्प करती है, पहली चीज़ तो ये है ना। दूसरा जो हमारा मेन पर्पज़ यहाँ है वो है क्या है, इंग्लिश है। क्या है हमारा मेन पर्पज़, वो हमारा इंग्लिश है कि हमको सीखना है इंग्लिश, है ना। तो इंग्लिश में भी हम क्या सीखने वाले हैं उन सब चीज़ों को आज मैं बता दूं, फिर हम चलेंगे अपने इंट्रोडक्शन की तरफ। तो इंग्लिश में जब हम बात करेंगे तो हमारे सामने कई सारे ऑप्शंस हैं, कई सारी चीज़ें सामने निकल के आती हैं। तो पहली चीज़ तो है कि स्पीकिंग। क्या है स्पीकिंग, है ना। हमारे जो स्पोकन इंग्लिश है हम उसको सीखने वाले हैं। इस स्पीकिंग के हम बोलते कैसे हैं, है ना, तो ये कैसे हेल्प करेगी इन सब चीज़ों में। जैसे स्ट्रक्चर्स हमको मिलेंगे, और इसी में क्या मिलेंगे, जो कमी आपके साथ खलती है आपको कि भाई वो बहुत ज़्यादा सुनने को मिलता है कि आपके पास वोकैब्स नहीं है, तो इसमें आपको भरमार मिलेगी, इतने ज़्यादा वोकैब्स मिलेंगे आपको, और डेली लाइफ वाले मिलेंगे आसान से शब्द जो आप इमेजिन नहीं सोच सोचे भी नहीं होंगे कि हाँ कि मतलब ऐसे वर्ड्स भी होते हैं, है ना, और कि इस वर्ड का इंग्लिश क्या होता है और कैसा होता है, कि इस तरह आपको मिलने वाले। तो इंग्लिश में vocabulary है ना, और वोकैब हमारा हो गया।
तो इंग्लिश में हम सीखेंगे। और साथ ही में वोकैब के बाद में अगर बात करें तो ग्रामर वेरी इंपॉर्टेंट है ना कि ग्रामर हम सीखने वाले हैं ना। तो ग्रामर की जब बात करें तो ग्रामर के हम रूल्स देखेंगे, साथ में उनके एप्लीकेशंस देखेंगे। आपको कहीं रूल रटना ना पड़े, जो नियम है इसके ग्रामर के वो आपको रटने ना पड़े। मैं इस तरह से एकदम प्रैक्टिकल बताऊंगा कि कहाँ कहाँ पर कौन सा इस्तेमाल होता है, इसका मतलब क्या होता है, ये सारी चीज़ें हम डिटेल में करेंगे। थर्ड थर्ड वन की बात करें, अगर हमारा थर्ड वन जो स्टेप है तो क्यों पढ़ना चाहिए हमें ये नॉवल, तो कॉम्प्रिहेंशन है ना। कॉम्प्रिहेंशन कॉम्प्रिहेंशन का मतलब ही होता है है ना, समझ। तो चीज़ों को लेकर के हमारी क्या बढ़ेगी, समझ बढ़ेगी, इस वजह से नॉवल हमको पढ़ना चाहिए, है ना। नेक्स्ट अगर बात करें, अच्छा कॉम्प्रिहेंशन आप कोई भी एग्ज़ाम दोगे तो आपको वहाँ पर मिलना तय है, हिंदी दो, इंग्लिश दो, किसी भी कोई एग्ज़ाम दो, आपको कॉम्प्रिहेंशन मिलने ही वाला है, गद्यांश मिलने ही वाला है ना, उससे क्वेश्चंस पूछे ही जाएंगे। तो ये आपके लिए और भी बेनिफिशियल हो जाता है। आगे अगर बात करें तो एक होता है नॉवेल्स पढ़ने से फ़ायदा क्या होता है, साइकोलॉजी, है ना। साइकोलॉजी आप लोगों की सोच क्या है, थिंकिंग क्या है, उसके बारे में आप जान पाते हो, है ना। लोगों की थिंकिंग क्या है उसके बारे में आपको पता चलेगा। और इन सब मतलब English speaking, vocabulary, grammar, comprehension, है ना, ये सब साथ सीखने के साथ साथ एक चीज़ आप और सीख रहे हो, ये कि लोगों को कैसे परखना है, लोग कैसे सोचते हैं, है ना। ये सब सारी चीज़ें आपको सीखने को बहुत सारी मिलेंगी, है ना, कि मतलब आप लाइफ में किस चीज़ों को, प्रॉब्लम्स को कैसे हैंडल करना सीखोगे। आप इनडायरेक्टली पढ़ते पढ़ते कब सीख जाओगे आपको पता भी नहीं चलेगा। तो इस वजह से ये बहुत ज़्यादा मीन्स इंपॉर्टेंट और वेरी इंटरेस्टिंग नॉवल है। तो ये बोरिंग नहीं होगा, काफ़ी अच्छा मज़ा आएगा इसमें पढ़ने में आपको, है ना, कि लव स्टोरी रहेगी ज़्यादातर के मीन्स पूरे में तो, और रियल लाइफ से जुड़ी हुई है ना, कि आपको ऐसे केसेस देखने को मिलेंगे कई बार तो आपको लगेगा ये तो मेरी स्टोरी है, है ना। तो ये सारी चीज़ें, तो ये तो हमने बताया कि क्यों नॉवल पढ़ना चाहिए। एक beginners के लिए स्पेशली बात करें तो उसको भी पढ़ना चाहिए, एडवांस्ड आता है तो और भी पढ़ना चाहिए उसको बेहतर करने के लिए, है ना। तो मैं चीज़ें एकदम स्टार्टिंग से लेकर चलूँगा ताकि किसी को कोई दिक्कत ना हो। तो ये सारी चीज़ें रही। अब आते हैं ज़रा इस बुक के बारे में जो हम पढ़ने वाले हैं। तो ये जो बुक है, है ना, ये सेकेंड पार्ट है, इसको हम आगे जब पढ़ेंगे तब हम देखेंगे। तो जैसा कि लिखा हुआ है आपको दिख पा रहा है कि क्या लिखा हुआ है, पहले means can love happen twice, है ना, कैन लव हैपन ट्वाइस, ये बुक का टाइटल है, उसका नेम है। और लिखा किस किसने है इसको, रविंद्र सिंह ने लिखा है, रविंद्र सिंह ने इसको लिखा हुआ है ना। तो ये राइटर इसके हैं। अब पहली चीज़ स्टार्ट करें तो इसका मतलब पूछे भाई क्या है कि कैन लव हैपन ट्वाइस, क्या दोबारा प्यार हो सकता है, है ना। तो भाई अगर खान सर की माने तो खान सर तो मानते भाई बिल्कुल हो सकता है कि वो तो ये कहते हैं कि भाई मीन्स पहले जब दूसरा वाला पहले वाले से बेहतर हो, है ना, दिखने में अच्छा लगे तो क्यों नहीं प्यार हो सकता दोबारा? क्या तीन बार हो सकता है, चार बार हो सकता है, तो ये तो खान साहब मानते हैं ना। लेकिन आपको क्या लगता है कि क्या प्यार दोबारा हो सकता है कि नहीं हो सकता है? अगर आपको आंसर करना चाहें तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर आंसर करें कि क्या लगता है कि क्या प्यार दोबारा हो सकता है, है ना। तो ये एक स्टोरी है। तो अगर पहला स्टेटमेंट ही हम देखें, कैन लव हैपन ट्वाइस से इंट्रोगेटिव सेंटेंस से क्वेश्चन पूछ रहा है, ये इसने जवाब नहीं दिया, इसको पढ़ने के बाद जवाब आपको मिलेगा। वो आपसे पूछ रहे हैं क्या प्यार दोबारा हो सकता है, है ना। तो कैन का इस्तेमाल किया गया, और कैन हम कब इस्तेमाल करते हैं, कैपेसिटी दिखाने के लिए इसका इस्तेमाल होता है, है ना। और एक ऐसा सेंटेंस इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, और इंट्रोगेटिव में एस नो टाइप वाला है, जिसका जवाब या तो हाँ में दोगे या फिर ना में दोगे, है ना। तो ये हो गया टाइटल इसका हमने देखा। अब ज़रा इसको हम अंदर चलते हैं भाई, जो किसके पब्लिकेशन पेंगुइन है ना इसके। और जैसे हमारी आदत क्या होती है, हम सीधे डायरेक्टली पढ़ना स्टार्ट कर देते हैं, तो हम पढ़ेंगे डायरेक्टली नहीं, इसके बारे में थोड़ा सा जानेंगे क्या है क्या नहीं है, है ना, तब हम आगे बढ़ेंगे। क्योंकि जो कंटेंट होता है और जो प्रोलॉग होता है उसको पढ़ना बहुत ज़रूरी होता है, है ना, कि वो राइटर किस पर पर्सपेक्टिव को ध्यान में रख के उसने लिखा है, क्या चीज़ें हैं, ये सब सारी चीज़ें जानना ज़रूरी होता है। तो चलिए शुरू करते हैं, है ना। और वीडियो ज़्यादा बड़ी नहीं करेंगे, तीन से चार मिनट पढ़ना ही पढ़ ही पाएंगे इसके बाद, क्योंकि हम हम क्या करने वाले हैं कि वीडियो हमारी बड़ी हो जाएगी तो हम दस से बारह मिनट की वीडियो रखेंगे, इससे ज़्यादा बड़ी नहीं करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं, है ना, और सीखते हैं कि कैसे हमको करना है। कि तो अगर जैसे लिखा हो कि कैन लव हैपन ट्वाइस, क्या प्यार दोबारा हो सकता है, इसको हम स्टार्ट कर रहे हैं। तो जैसे लिखा है रविंद्र सिंह इज़, ये राइटर के बारे में बताया जा रहा है, तो ये पढ़ना ज़रूरी होता है, कम से कम राइटर के बारे में आपको पता होना चाहिए कि आपने किसकी बुक पढ़ी है। क्यों अब इसका फ़ायदा क्या होगा, मान लो आपकी हॉबी है रीडिंग, आपने कहाँ बताया, आपने इंटरव्यू वगैरह में कहीं बताया, तो आपसे पूछेगा भाई आपसे रिसेंटली कौन सी बुक पढ़ी है, आपने कोई पढ़ी है बुक अभी तक की नहीं, तो आपने आपने बता दिया can love happen can love happen twice आपने बता दिया। पूछेगा राइटर कौन है, है ना, या फिर बोलेगा राइटर के बारे में क्या जानते हो, तो ये चीज़ें आपको आनी चाहिए, तो मीन्स पता ही होनी चाहिए। चलिए शुरू करते हैं। तो कह रहे हैं Ravinder Singh is a best selling author. Ravinder Singh है ना, कि पहले बात, पहला ही सेंटेंस हमारा कैसा है, ये इसका यहाँ पर ये हमारा वर्ब है, है ना। तो कह रहे हैं कि जो रविंद्र सिंह है, ये सब्जेक्ट हमारा हो गया is a best selling author. वो कैसे हैं, बेस्ट सेलिंग ऑथर हैं, मतलब सबसे ज़्यादा उनकी किताबें बिकती हैं, उनमें से माने जाते हैं। और हिज डेब्यूट, डेब्यूट का मतलब होता है जब पहला पहला चीज़ कोई कदम रखता है किसी चीज़ में तो डेब्यू करता है। जैसे जो हर साल एक कोई ना कोई एक्टर डेब्यू करता है, नया कदम रखता है, तो उसको डेब्यू बोलते हैं। तो हिज डेब्यूट, इसको डेब्यूट नहीं पढ़ते, डेब्यू है ना, सिर्फ टी नहीं पढ़ेंगे, डेब्यू पढ़ेंगे। His debut novel I too had a love story, है ना, कि इनकी जो पहली जो नॉवेल थी, डेब्यू नॉवेल थी, I too had a love story, है ना, हैज़, देखो हैज़ का इस्तेमाल किया, और हैज़ क्या है, प्रेजेंट परफेक्ट है ना, तो हैज़ टच्ड मिलियंस ऑफ हार्ट्स, है ना। उसने क्या किया कि मिलियंस ऑफ हार्ट्स को टच किया, मतलब कि मिलियंस ऑफ लोगों के हृदय को, दसों लाखों लोगों के हृदय को उसने छुआ है। इनकी जो पहली जो बुक है, जो इस पहला एडिशन था, उस पहली जो बुक थी उसकी बात कर रहे हैं। Can love happen twice is his second book, और जो कैन लव हैपन ट्वाइस ये सेकंड बुक है, है ना। तो अच्छा, कई सवाल मन में उठ सकता है कि भाई यही किताब क्यों, इसलिए क्योंकि ये इजी है इसलिए लिया गया है ना। आगे अगर देखें हम, आगे देखें बढ़ने पढ़ते हैं तो जैसे आगे लिखा गया है कि after spending most of his life in ठीक है बरला, तो बरला में इन्होंने अपनी लाइफ ज़्यादातर आफ्टर स्पेंडिंग मतलब खर्च कर, खर्च करके, स्पेंडिंग जो लिखा है ये जो है ना ये जेरंड है क्योंकि इसमें एनजी लगा हुआ है। तो after spending most of his life in Barla, Barla में अपनी ज़्यादातर क्या, ज़्यादातर समय कहाँ पर, बरला में स्पेंड करके। आगे देखो है ना, आगे पता चलेगा हमको। अब आगे बता रहे कि मीन्स आगे इन्होंने ये बताया कि आ, हाँ उड़ीसा है ना, बरला जो है उड़ीसा है। Ravinder Singh has finally settled down in Chandigarh, और फाइनली जो रविंदर सिंह है कहाँ, हैज़ सेटल्ड डाउन, जैसे देखो प्रेजेंट परफेक्ट इन्होंने फिर लिखा, तो इन्होंने बोला कि जो फाइनली वो कहाँ सेटल हो गए हैं कि अंततः चंडीगढ़ में सेटल हो गए हैं। फिर आगे देखो having worked as a computer engineer, देखो हैविंग का इस्तेमाल उन्होंने किया, फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म लेके आए। तो जैसे आप अगर आप नॉन फाइनाइट वर्ब पढ़ोगे तो उसमें आता है एक, क्या आता है, पार्टिसिपल आता है। तो पार्टिसिपल तीन तरह का होता है, प्रेजेंट पार्टिसिपल, पास्ट पार्टिसिपल और परफेक्ट पार्टिसिपल। तो ये हमारा परफेक्ट पार्टिसिपल है, हैविंग के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाई जाती है। तो हैविंग वर्कड, इसका मतलब होता है काम को ख़त्म करने के बाद। तो having worked as a computer engineer, computer engineer का क्या रूप में काम करके for several, several years, several का मतलब था कई, है ना, ईयर्स का मतलब सालों तक, कई सालों तक काम करने के बाद एट सम ऑफ इंडियाज की कहाँ पर, एट सम ऑफ, देखो सम ऑफ इंडियाज प्रोमिनेंट की आईटी कंपनीज, इंडिया के कई सारे प्रोमिनेंट कम, जो कंपनीज है, आईटी मतलब इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी कंपनीज है, उनमें से काम करने के बाद, है ना, Ravinder is now pursuing his M B A. Ravinder जो है इस देखो परस्यू आ गया ना, है ना, परस्यू का मतलब क्या होता है, जब आप कोई कोर्स वगैरह करते हो तो परस्यू का इस्तेमाल करते हो। तो कहते हो Ravinder is now pursuing his M B A at the world renowned, renowned का मतलब प्रख्यात, famous Indian school of business. कह रहे हैं कि वर्ल्ड में जो फेमस एम बी ए का स्कूल है, है ना, इंडियन स्कूल ऑफ बिजनेस, वहाँ से हैदराबाद से क्या कर रहे हैं, एम बी ए कर रहे हैं, है ना। आगे इन्होंने बताया कि Ravinder loves playing snooker in his free time. तो जो इनकी बता रहे हैं कि जो रविंदर सिंह है ना वो फ्री टाइम, देखो ये कौन सा प्रेजेंट इंडेफिनिट का इन्होंने इस्तेमाल किया, लव्स, लव्स का मतलब उन्होंने वो में यस और यस का इस्तेमाल किया। तो उन्होंने बोला जो रविंदर सिंह है ना वो पढ़ना क्या करते पसंद करते हैं बहुत ज़्यादा, सॉरी स्नूकर खेलना बहुत पसंद करते हैं फ्री टाइम में, इनकी ये हॉबी है। ही इज़ क्रेजी, मतलब एक तो पागल है about Punjabi music, Punjabi music के बारे में मतलब एक मतलब बहुत ज़्यादा क्रेजी रहते हैं, पगलाए रहते हैं, है ना। एंड लव्स डांसिंग, डांसिंग करना उनको पसंद है। टू इट्स बीट, उनके बीट्स पर मतलब कि जो डांस गाना है उस पर डांस करते हैं। The best way to contact Ravinder Singh, कि भाई अगर आपको लगता है कि उनसे इनकी स्टोरी से इम्प्रेस हो गए और आपको मज़ा आया तो आपको मन करता है भाई उसके जानना चाहिए, उसकी, उसके बारे में, राइटर के बारे में बात करना चाहते हो, तो the best way to contact Ravinder Singh is through his official, है ना, फ़ैन पेज ऑन फेसबुक है, उस पर जा सकते हैं। You can also write him at, है ना, क्या है इट, इस पर आप क्या कर सकते हैं, इनकी जो जीमेल है इसके ऊपर आप लव स्टोरी जो है, है ना, कि I too had a love story, है ना, at the rate Gmail dot com, इस पर आप इनके लिख सकते हो, इनको मैसेज कर सकते हो, तो आपको ज़रूर आंसर करेंगे। तो ये हमने आज स्टार्ट किया, एक बिगिनिंग थी तो इसलिए हम ज़्यादा इसको बड़ा नहीं करेंगे, यहीं पर ख़त्म करेंगे, है ना। तो आई होप कि आपको सेशन पसंद आएंगे इसके आने वाले और आप इसको छोड़ोगे नहीं, है ना। तो अगर आपको चीज़ें सही लगती हैं तो आप इसको लाइक ज़रूर करिएगा, है ना, क्योंकि ताकि हम चीज़ों और आगे बढ़ते चलें। सो आज के लिए इतना ही, थैंक यू।